साथियों, स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से मेरे चैनल पर। तो जैसा कि आज आपका ICMR JRF का एग्जाम था और जितने भी हमें फीडबैक्स मिले हैं, जो भी इस चैनल को फॉलो करते थे, सारे बच्चों का यही कहना है कि बहुत सारे क्वेश्चंस जो थे वो इस प्लेटफॉर्म से आए, ठीक है। तो जो कि मैं ऑलरेडी इस बात के लिए मैं बोल भी रहा था कि आईसीएमआर के बहुत सारे क्वेश्चंस आपको हमारे पढ़ाए हुए देखने को मिलेंगे और वो चीज़ें यहाँ पे सिद्ध हुई हैं। बाकी पेपर का अगर मैं लेवल की बात करता हूँ, यहाँ पे बहुत ही शॉर्ट में कुछ चीज़ों को हम चर्चा करेंगे। तो जो मुझे पेपर का लेवल समझ में आया है कि जैसा आईसीएमआर अपना पेपर बनाता है, मुझे क्वेश्चंस देख के कुछ ऐसा नहीं लगा कि ये पेपर इजी था या हार्ड था। जैसा आईसीएमआर का पेपर आता है, मॉडरेट लेवल का ये question paper था और आईसीएमआर ने अपने पेपर से किसी भी तरीके का कोई भी कंप्रोमाइज नहीं किया है। जैसा क्वेश्चंस वो पूछते हैं वैसा पूछा है, बट फर्क केवल इतना जो मुझे सुनने में लगा है या समझने में लगा है, बाकी जो डिटेल एनालिसिस, जो मेरी एक्चुअल एनालिसिस होगी वो मैं question paper को देख कर ही करूंगा, ठीक है। तो वो बात आप ध्यान रखिएगा। उसके बाद फिर आपको कट ऑफ या जो भी हमारी प्रेडिक्शंस होगी वो चीजें आपको बाद में मिलेंगी। और यहाँ पर जो चीजें हैं वो केवल और केवल जो आपके फीडबैक्स आए हैं, जो बच्चों ने कमेंट्स किए हैं या जो बच्चों ने टेलीग्राम पे अपने क्वेश्चंस को, अपने एक्सपीरियंस को साझा किया है, उसी के बेसिस पे मैं ये वीडियो बना रहा हूँ, ठीक है। तो जो, जो, जो चीज मुझे आपको यहाँ पे कहनी थी कि पहली चीज आईसीएमआर ने जैसा पेपर बनाता है वैसा ही पेपर बनाया है, कोई कंप्रोमाइज नहीं किया है। जो फर्क आया है वो केवल इस चीज में आया है कि इस बार का जो आईसीएमआर का सेक्शन ए था वो ऐसा question paper था कि जो मान मुझे जो ऐसा समझ में आ रहा है कि आराम से 20 से 25 क्वेश्चन जो थे वो सेक्शन ए में करने वाले थे। मतलब ऐसा जो लोगों को मुझे फीडबैक मिल रहे हैं। नहीं तो पिछली बार के पेपर में क्या हुआ था, जो अगर आप 2022 का उठाएंगे तो सेक्शन ए थोड़ा सा इन्होंने हार्ड पूछ दिया था, जो शायद इस बार ऐसा नहीं था। बायोस्टैट्स को भी लेकर जो बच्चे परेशान थे उनको भी सबक सीखने को मिला है कि कोई इतना बड़ा भी मतलब बायोस्टैट्स पोर्शन आया भी नहीं और ना उसके बिना आपका सिलेक्शन रुकता है। तो ये दो चार बातें थी जो आपको इस पर्टिकुलर एग्जाम से सीखने को मिला। और दूसरी इंपॉर्टेंट चीज ये है कि आपका जो सबका इंपॉर्टेंट क्वेरी है कि सर इसकी आंसर की कब तक आ जाएगी, तो बेटा आंसर की जो होती है वो मान के चलिए आफ्टर 3 डेज जो होता है, 3 दिनों के बाद जो होता है वो आपको मिल जाएगा। इस चैनल को सब्सक्राइब करके रखे रहिएगा, जैसे ही वेबसाइट पे अपलोड किया जाएगा मैं इस चैनल के माध्यम से आपको बता दूंगा। तो मान के चलिए आज सैटरडे को पेपर ही कंडक्ट हुआ है, यानी कि आज आपका, अ, 8 तारीख है, तो यानी कि 3 दिन अगर मैं जोड़ूं तो कल संडे है, संडे को तो कोई सवाल ही नहीं उठता है। मंडे को नहीं, ये आपका 11 तारीख को मोस्ट प्रोबेबली जो होगा, 11 आपका जो ये जुलाई है, यानी कि मैं कह सकता हूं कि 11 जुलाई को आपको इसका आंसर की question paper के साथ आपको देखने को मिलेगा। अब इंटरेस्टिंग हुआ कि वो क्या response sheet को आपका इंडिविजुअल response sheet, अ, रिलीज करते हैं या नहीं करते हैं, या केवल question paper और आंसर की रिलीज करते हैं। अब हम यहाँ पे जो इंपॉर्टेंट हमारा मेन फोकस है कि हम क्वेश्चंस को यहाँ पे डिस्कस करने वाले हैं, तो उस पर्टिकुलर चीज पे हम यहाँ पे फोकस रहेंगे, जैसा कि आपके लिए इंपॉर्टेंट है। जैसा कि कुछ क्वेश्चंस मैंने यहाँ पे उठाए हैं, जैसा कि आप यहाँ पे देख सकते हैं सेक्शन ए में एक क्वेश्चन आपका आया था और ये दोनों ही क्वेश्चन जो है ये आप जाके देखिएगा, मेरा जो प्लेलिस्ट था आईसीएमआर 2022 के समय मैंने पढ़ाया था और उसी समय मैंने ये वीडियो सबसे पहला जब मैंने अपना चैनल क्रिएट किया था उसी समय मैंने ये वीडियो बना दिया था कि आपका नोबेल प्राइज से क्वेश्चंस बहुत पूछा जाता है, ठीक है। तो उसके रिगार्डिंग एक वीडियो पड़ा हुआ था, मैं आपको बार-बार बोल रहा था बेटा कि आईसीएमआर की जो प्लेलिस्ट है उसको जरूर देख कर जाइएगा और जिन बच्चों ने देख कर गए हैं उनको डेफिनेटली ये क्वेश्चन कर कर आए हैं। उसमें ये क्वेश्चन था कि अल्फ्रेड नोबेल ने क्या डिस्कवर किया था। एक्चुअल में जो नोबेल प्राइज होता है उसमें मैं शॉर्ट में मैं आपको बता देता हूँ कि ये नोबेल ने जो ये साइंटिस्ट थे इन्होंने एक चीज को डिस्कवर किया था, केमिकल को कह सकते हैं, जो कि आपका एक डायनामाइट था, जो कि बेसिकली क्या था, एक तरीके का एक्सप्लोसिव के तरीके से लोग इसको यूज करते थे। हालांकि ऑप्शन में डायनामाइट दिया था, बाकी अगर इसकी जगह अगर आपका नाइट्रोग्लिसरीन भी अगर दिया होता तो भी वो सही ऑप्शन होता, बट नाइट्रोग्लिसरीन वहां पे दिया नहीं था, तो डायनामाइट जो होगा वो इसका राइट आंसर हो जाएगा। बाकी उनको थोड़ा सा दिक्कत, बाद में उनको इस बात की ग्लानि हुई कि मैंने ऐसा चीज बना दिया है या ऐसा मैंने तत्व खोज लिया है जिससे लोग उसका मिसयूज करेंगे, तो इसी वजह से उन्होंने अपने सारे मतलब संपत्ति को कह सकते हैं या उसकी मतलब चीजों को उन्होंने डोनेट कर दिया, जिसको मतलब जो लोग भी अच्छा काम करेंगे उनको नोबेल प्राइज दिया जाएगा, ठीक है। तो ये एक नोबेल प्राइज की बेसिक स्टोरी थी। तो अल्फ्रेड नोबेल ने यहाँ पे डायनामाइट की डिस्कवरी किया है, मेरा पढ़ाया हुआ क्वेश्चन। एक क्वेश्चन आपका और आया था नोबेल प्राइज से, दो क्वेश्चंस यहाँ पे देखने को मिले कि शायद यहाँ पे जो क्वेश्चंस की लैंग्वेज थी कि साइंस में नोबेल प्राइज जो दिया जाता है वो किस नाम से दिया जाता है, तो ये आपने जेन्युइन पढ़ा होगा, आपने न्यूज़पेपर भी पढ़ा होगा जो रिसेंट में आपको मिलते हैं या आपने देखा होगा, तो वो फिजियोलॉजी एंड मेडिसिन के नाम से होता है, तो मोर और लेस यही इसका राइट आंसर होगा। इसके बाद आर्टीमेसिन अनुवा, ये मैंने आपको बार-बार रटाया था कि जितने भी आपके एंटी मलेरियल ड्रग हैं कहाँ से आइसोलेट होते हैं, एंटी कैंसरस ड्रग हैं किस प्रोडक्ट से हम आइसोलेट करते हैं वो आपसे पूछा गया। आर्टीमेसिन जो है वो आर्टीमेसिन एनुआ से आइसोलेट करते हैं, डेफिनेटली करना था। डोपामीन का भी मैंने कुछ देर पहले ही एक शॉर्ट वीडियो बना के डाल दिया था, मतलब शॉर्ट मेरे एक वीडियो था जिसमें मैंने डीबीटी का एक question paper है, जाके जो नए जुड़े हैं वो जाके देख लेना बेटा। डीबीटी जेआरएफ 2023 में आपका क्वेश्चन पूछा था, पार्किंसन का क्वेश्चन था, डोपामीन से रिलेशन था, बहुत सारे ऑप्शंस पे थे और मैंने आपको बोला था बेटा कि डोपामीन का दो जगह आपको देखने को मिलेगा। डोपामीन जो होता है ये आपके पार्किंसन में कम हो जाता है, ठीक है, ये मैंने आपको रटाया था और आपको बहुत अच्छे से, मतलब इस चैनल को फॉलो करोगे ना तो इस क्वेश्चन में आपको कंफ्यूजन ही नहीं आएगा। अल्जाइमर को मैंने आपको रटवाया है कि ए से अल्जाइमर, ए से एसिटिलकोलिन, तो इन दोनों डिजीज में ये दो आपके न्यूरोट्रांसमीटर कह सकते हो ये आपके कम हो जाते हैं। लेकिन साइजोफ्रेनिया जो होता है इसमें क्या होता है, आपका जो डोपामाइन होता है बेटा वो बढ़ जाता है। तो अल्टीमेटली डोपामाइन का जो रिलेशन है, रिलेशन है वो आपके साइजोफ्रेनिया से है। तो शायद कुछ ऐसा क्वेश्चन डिजाइन किया था कि आपको कोई एक ड्रग ट्रीटमेंट करना है या कुछ भी ऐसा बनाना है कि मैं डोपामाइन को लेके बनाऊंगा तो ये कौन सी डिजीज को ठीक करेगा। तो यानी कि अगर पार्किंसन ऑप्शन में नहीं है बेटा तो यहाँ पे जो राइट आंसर आपका निकल कर आएगा वो आपका साइजोफ्रेनिया होगा। और ये क्वेश्चन पढ़ाया हुआ क्वेश्चन है।
ठीक है, आप जाके उस पर्टिकुलर डीबीटी जेआरएफ की प्लेलिस्ट को वॉच आउट करिएगा, जहां पे मैंने क्वेश्चन पेपर डिस्कस किया है। 2023 के क्वेश्चन पेपर में मैंने साफ-साफ बोला है कि साइजोफ्रेनिया में आपका डोपामीन बढ़ता है और नेक्स्ट टाइम एग्जाम में क्वेश्चन आपका बन सकता है। डायरेक्ट क्वेश्चन आया था। इसके बाद मैंने आपको बोला था इन्वायरमेंटल चीजों को जरूर पढ़ के जाइएगा। वहां से आपका क्वेश्चन जो डिराइव हुआ है वो आपका ग्रीन हाउस गैस था। शायद ये आपसे पूछा था कि कौन सी ग्रीन हाउस गैस नहीं है या है, तो वो चीजें आप आसानी के साथ ट्रेस कर सकते थे। हिस्टामाइन इम्यूनोलॉजी में मैंने आपको ऑलरेडी समझाया हुआ है, मास्ट सेल्स जो होती हैं वो आपकी हिस्टामाइन सिक्रीट करती हैं, कोई दिक्कत नहीं आई होगी। इसके बाद डीएनए का एक क्वेश्चन मुझे बड़ा अच्छा लगा और कुछ क्वेश्चंस जो थे कुछ स्टूडेंट्स ने इसको गलत भी किया है कि आपको परसेंटेज दिया था, एडेनिन का दिया होगा या थाइमिन, साइटोसिन, ग्वानिन जो भी दिया था, और आपसे पूछा कि बेटा यूरेसिल का परसेंटेज बता दो। अब आपने क्वेश्चन उठाया, मान लो कि ये दस परसेंट था, फिर उसी के हिसाब से कैलकुलेट करना शुरू कर दिया, लेकिन जरा सी बुद्धि लगाते भाई कि यूरेसिल तो किसमें होता है मेरा, यूरेसिल तो मेरा आरएनए में होता है, तो भैया कैसे कैलकुलेट कर दोगे? तो यानी कि जो डीएनए में जो यूरेसिल का परसेंट आएगा वो आपका जीरो परसेंट आएगा मतलब। तो ये बहुत ही बढ़िया क्वेश्चन डिजाइन किया और आप लोग को फंसाया, आप लोग बेवकूफ बने जिन लोगों ने इस क्वेश्चन को गलत किया है, नहीं करना चाहिए था। इसी तरीके से एक क्वेश्चन और था जो मेरा ही बताया हुआ क्वेश्चन है, परसेंटेज के आधार पे जब भी कोई क्वेश्चन आया तो मैंने आपको बोला है कि हमेशा आपको ये देखना है कि जब भी कोई क्वेश्चन आपसे परसेंटेज के फॉर्म में पूछेगा तो वो देखना है कि वो डबल स्टैंडर्ड डीएनए की बात कर रहा है कि नहीं, क्योंकि जो आपका चारगैफ का लॉ होता है जिसके बेसिस पे आप इन चीजों को कैलकुलेट करते हैं वो केवल और केवल डबल स्टैंडर्ड डीएनए पे कार्य करता है। तो यानी कि जब आप इसके रेशियो को कैलकुलेट करते हो, और बहुत सारे ऑप्शन दिए गए थे कि ये डीएनए जो है वो आपका सर्कुलेटेड है, लीनियर है, सिंगल स्टैंडर्ड है, ठीक है। तो यानी कि जब क्या था कि जब आप इसके बेसिस के वैल्यूज को कैलकुलेट करते तो वो चारगैफ रूल को फॉलो नहीं करता था, तो यानी कि जो आपका मॉलिक्यूल है वो आपका सिंगल स्टैंडर्ड डीएनए जो होगा वो इसका राइट आंसर निकल कर आएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन में आपसे स्प्लाइसिंग का लोकेशन पूछा था, तो यानी कि इसका जो राइट आंसर आपका निकल कर आएगा वो आपका न्यूक्लियस होगा। मेंडेलियन डिसऑर्डर फाइंड करना था, ये भी मैंने आपको जो मॉडर्न जेनेटिक्स मैंने आपके रिसेंट में जब मैंने आईसीएमआर स्टार्ट किया था बहुत अच्छे से हमने इसको कवर किया था, उसमें मैंने पूरा टाइटल में दिखाया था कि कौन-कौन से आपके मेंडेलियन डिसऑर्डर थे, तो शायद आपको पांच या छह डिजीज के नाम दिए थे जिसमें आपका सिस्टिक फाइब्रोसिस था और थैलीसीमिया था, दुनिया भर का था, क्लाइनफेल्टर सिंड्रोम था, जो भी था, तो उसमें आपको फाइंड आउट करना था, तो आप उस लेक्चर की मदद से आसानी से कर सकते थे। बाकी जब वो डिटेल फ्रेम में वो क्वेश्चन आएगा तो हम उसका बेटर एनालिसिस कर पाएंगे। हालांकि बस आपको सिंड्रोम वाले हटा देने थे क्योंकि वो क्रोमोसोमल के एबनॉर्मेलिटीज की वजह से होते हैं, बाकी जो भी ऑप्शंस में आपको मिला होगा आपको वो क्वेश्चन का आंसर करना चाहिए था। अब यहाँ पे थोड़ा सा मैं आगे बढ़ता हूँ और, और भी कुछ क्वेश्चंस को मैं यहाँ पे दिखाता हूँ। माइक्रोट्यूब्यूल एंड माइक्रोफिलामेंट्स के कंपोनेंट पूछे थे, तो माइक्रोफिलामेंट अगर आपको याद होगा तो आपके एक्टिन और मायोसिन होते हैं जो आखिरकार जाके मसल कॉन्ट्रैक्शन में इन्वॉल्व होते हैं, वहां का क्वेश्चन था। और माइक्रोट्यूब्यूल्स में आपकी क्या होती हैं, ट्यूबुलिन प्रोटीन होती हैं। तो ऐसा ही कुछ ऑप्शंस में रखा रहा होगा तो वो आपका सही हो जाएगा। कोलेजन का एक क्वेश्चन आया था, मेरा लेक्चर कोलेजन का अवेलेबल है, बायोसिंथेटिक पाथवे में जाके देखिएगा। इसी वजह से मैंने, पता है आपको, चुनिंदा टॉपिक्स ही मैंने अपने चैनल्स पे क्रिएट करके रखे हैं। एक एक चैप्टर जो है ना, बस वही बात है कि आपको थंबनेल दिखाना है या मैं मुस्कुराता हुआ खड़ा हो जाऊं तो आप पढ़ोगे, तो बेटा ऐसा सब नहीं है। आप क्वेश्चंस पे जाइए, सारे जो पॉइंट्स हैं वो वीडियो के अंदर है और कभी-कभी मैं रिकॉर्ड करते वक्त भी मैं नहीं सोचता हूँ कि मैं क्या आपको बताऊंगा, ठीक है। तो बहुत ही ध्यान से हर वीडियो को फॉलो करिए, समझिए। कोलेजन का वीडियो मैंने अपलोड कराया है, कोलेस्ट्रॉल मैंने बताया है, क्यों बताया? क्योंकि मुझे पता है कि बायोसिंथेटिक पाथवे में मैं आपका कोलेजन बहुत ही इंपॉर्टेंट है, कोलेस्ट्रॉल जो है वो आपका बहुत इंपॉर्टेंट है। दुनियादारी ना पता हो लेकिन आपको कोलेस्ट्रॉल और कोलेजन के बारे में आपको पता होना चाहिए। तो इस वजह से ये सारी चीजों को मैंने ऑलरेडी कंप्लीट करके रखा हुआ है और बहुत ही डिटेल में हमने कवर किया है, ठीक है। तो कोलेजन में आपसे पूछा था, हालांकि इसके लैंग्वेज में लेकर बच्चों को कंफ्यूजन हो रही है, बट जो मुझे समझ में आ रहा है कि कोलेजन में सबसे, हालांकि देखा जाए तो वहां पे ट्राई पेप्टाइड्स होते हैं, मतलब तीन अमाइनो एसिड्स का बेसिकली होते हैं, वो आपके ग्लाइसिन होता है, प्रोलीन होता है और एक आपका हाइड्रोक्सी प्रोलीन होता है। लेकिन जो उसमें वन बाई थर्ड पार्ट होता है, ये मेरे वीडियो में आपको मिल जाएगा, वन बाई थर्ड पार्ट जो होता है वो कह सकते हो ग्लाइसिन का होता है। और अगर अमाइनो एसिड के रेसिड्यू पर जाओगे तो हर तीसरे अमाइनो एसिड का जो रेसिड्यू होता है, ठीक है, वो आपका ग्लाइसिन होता है। तो मोर और लेस मुझे जो समझ में आ रहा है कि इस क्वेश्चन में भी जो उसका राइट आंसर निकल कर आएगा बेटा, वो आपका ग्लाइसिन ही निकल कर आएगा, ठीक है। तो जिन्होंने हाइड्रोक्सीप्रोलीन लगाया है मुझे वो डाउटफुल लग रहा है, हालांकि वो स्ट्रक्चर में होता है, बट जब जो मेन यहाँ पे मैं अगर मैं सिंपल सा एक वर्ड में लिखना चाहूँ ना बेटा, तो जो आपका की प्लेयर है वो क्या है, ग्लाइसिन है, ठीक है। तो ये बात याद रखिएगा आगे से। इसके बाद सिकल सेल एनीमिया, पहला वीडियो जब मैंने चैनल क्रिएट किया था तो मेरा पहला वीडियो ही सिकल सेल एनीमिया का था। उसके अलावा चाहे वो आपका डीबीटी जेआरएफ की प्लेलिस्ट रही हो या आईसीएमआर की रही हो, मैंने आपको हर चीज रटवाया था। और सिंपल सा क्वेश्चन आपसे पूछा था कि सिकल सेल एनीमिया में क्या होता है, तो ट्रांसवर्जन होता है। जो नहीं जानते हैं एक बार और मैं आपको बता देता हूँ, सिंपल सी कहानी हमने सीखी थी, वी से विलन होता है, चुम्प, तो इसमें होता क्या है कि जो आपका ग्लूटामिक एसिड होता है बेटा, ग्लूटामिक एसिड जो होता है ये एक्सचेंज हो जाता है वैलीन से, ठीक है। तो गुंडा है मतलब कोई चीजें गलत ही होगा तो हम इसको विलन पढ़े थे, याद आया? तो मैंने बोला था कि इसको ऐसे याद रखना विलेन, तो यानी वी से वैलीन हो जाएगा और वी से ही ट्रांसवर्जन हो जाएगा। ट्रांसवर्जन की स्पेलिंग में आपको वी देखने को मिलेगा। तो सिकल सेल एनीमिया में क्या होता है, आपका ट्रांसवर्जन होता है। ग्लूटामिक एसिड आपके सिक्स्थ पोजीशन पे होता है। बीटा ग्लोबिन चैन में आपके म्यूटेशन देखने को मिलता है। क्या होता है, मिससेंस म्यूटेशन होता है। ये सारी चीजों को हमने ऑलरेडी चर्चा किया हुआ है, ठीक है। तो कोई समस्या नहीं आई होगी। इसके बाद एक क्वेश्चन आपसे और पूछा गया था कि enzyme common in the both TCA और ईटीएस में कौन सा एंजाइम कॉमन होता है। तो ट्राइकार्बोक्सिलिक एसिड साइकिल में अगर एंजाइम के फॉर्म में जाओगे तो सक्सीनिक एसिड डिहाइड्रोजिनेज जो होता है वो आपको देखने को मिलेगा। और इलेक्ट्रॉन ट्रांसपोर्ट चैन में भी जो आपका सेकंड कॉम्प्लेक्स होता है वो आपके एफएडी इलेक्ट्रॉन को ट्रांसपोर्ट करता है, जो मोर और लेस जो होता है वो आपका सक्सीनिक एसिड डिहाइड्रोजिनेज ही प्रोवाइड कराता है। तो यानी कि जो इसका राइट आंसर बनेगा वो ये बनेगा। और आगे से याद रखना, ये जो आपका पर्टिकुलर एंजाइम है ये आपका मार्कर एंजाइम है। नेक्स्ट टाइम आईसीएमआर में आपसे पूछेगा तो मार्कर एंजाइम ऑफ माइटोकॉन्ड्रिया, ठीक है, तो ये आपको याद रखना होगा, बहुत इंपॉर्टेंट है। इसके बाद ये क्वेश्चन आपका रिपीटेड आया, अर्थ ब्राउन, अर्थवर्म का जो ब्राउन कलर होता है वो किसकी वजह से होता है, तो वो पोरफायरिन की वजह से होता है, डेफिनेटली आपको करना चाहिए था। लास्ट में हमने हार्मोन्स पढ़ाए, वहां से दो क्वेश्चंस आपको देखने को मिल गए। किडनी में से कौन सा हार्मोन रिलीज होता है, तो एरिथ्रोपोइटिन जो होता है वो किडनी से रिलीज होता है। और थायरॉक्सिन अमाइनो एसिड की सिंथेसिस जो कि आपका टी थ्री या टी फोर के फॉर्म में दिया रहा होगा, तो कौन से अमाइनो एसिड इसके लिए रेस्पॉन्सिबल होता है, तो वो आपका टायरोसिन होता है, ठीक है। तो यहाँ तक कहानी आपको समझ में आ गई। इसके बाद एक क्वेश्चन जो और है वहां पे पूछा गया था कि मोस्ट अबंडेंट प्रोटीन कौन सी है, तो यहाँ पे थोड़े से बच्चों के जो व्यूज हैं उसमें मुझे लग रहा है कि क्या उन्होंने क्या क्वेश्चन एग्जैक्ट पूछा गया था, क्योंकि यहाँ पे समझ लीजिएगा कि जब आपकी मोस्ट अबंडेंट प्रोटीन, अगर मैं एनिमल वर्ल्ड की बात करता हूँ, ठीक है, एनिमल वर्ल्ड की बात करूं या मैमल्स की बात करूं, तब आपका कोलेजन आएगा, ठीक है। और most abundant protein in the biosphere जब बात किया जाएगा, ठीक है, तो वो आपका क्या होता है, रुबिस्को होता है। रुबिस्को जो आपका एंजाइम होता है जो आप फोटोसिंथेसिस में पढ़ते हैं वो इंपॉर्टेंट होता है। तो ये डिपेंड करेगा कि वहां पे ऑप्शंस में क्या दिया गया था, तो आपका कोलेजन हो सकता है। बाकी ऑर्गेनिक मैटर में आप जाओगे तो आपको सेलुलोज भी आपको बहुत ज्यादा मोस्ट अबंडेंट देखने को मिलता है। तो इस क्वेश्चन को हम जो है वो थोड़ा सा आंसर फाइनल आने पर जो आपका question paper होगा वहीं पर हम इसको सॉर्ट आउट करेंगे। बाकी डीएनए के जब सॉरी जब आप प्रोटीन्स पढ़ते हैं तो अल्फा हेलिक्स पे कितने अमाइनो एसिड्स होते हैं, तो 3.6 अमाइनो एसिड्स के रेसिड्यूज होते हैं, ये क्वेश्चन था। सीएफटीआर मैंने बार-बार बोला था कि आपका सिस्टिक फाइब्रोसिस से क्वेश्चन पूछा जाएगा और पूछा था कि आपके 508 पोजीशन पे किस अमाइनो एसिड में म्यूटेशन होता है। तो बच्चे लोग जो लोग इस चैनल को देख कर गए थे वो डेफिनेटली हल किए हैं। फेनाइल एलानिन होता है, मैंने हजार बार बोला था, क्वेश्चन पूछा गया। फिर एक क्वेश्चन आपका और पूछा गया था कि not a protein misfolding disease, हालांकि ऑप्शंस जो रखे हुए थे उससे भी आप ट्रैक कर सकते थे। और बाकी अगर आप नहीं जानते हैं तो आपने जब मेरे साथ अगर आपने विटामिन पढ़ा होगा तो विटामिन में जब मैंने आपको पढ़ाया है तो वहां पे एक चार्ट था, मैंने ऑलरेडी अपने लक्ष्य जेआरएफ टेलीग्राम पे पोस्ट कर दिया है। वहां पे मैंने बोला भी था कि जो आपका ये जो डिजीज होता है ये आपका विटामिन बी की कमी से होता है। तो हालांकि हम बहुत सारे सिंड्रोम जेनेटिक्स में पढ़ते हैं, लेकिन ये जो आपका वेमिक कोरास्कोफ सिंड्रोम होता है ये आपके विटामिन के डिफिशियंसी से होता है। तो मोस्ट प्रोबेबली मुझे लगता है जो इस क्वेश्चन का राइट आंसर बनेगा वो आपका वर्मिक कोरास्कोफ सिंड्रोम बनेगा, क्योंकि जो आपका अल्जाइमर जो होता है वो तो आपका मिसफोल्डिंग से होता ही है, प्रायॉन्स भी उसी से रिलेशन है, पार्किंसन भी आपका उसी में आ जाता है, ठीक है, प्रोटीन के मिसफोल्डिंग से। तो जो आपका नहीं होता है वो आपका वेमिक क्वारस्कोफ सिंड्रोम है, क्योंकि मुझे जो लगता है कि ये आपका विटामिन की डिफिशियंसी से आपका डिसऑर्डर आ जाएगा, ठीक है, तो ये आपका प्रोटीन की मिसफोल्डिंग से आपका नहीं होगा, ठीक है, तो ये आपकी कहानी हो जाएगी। तो यहाँ तक आपको समझ में आ गया होगा। बाकी तो मुझे नहीं लगता है कि आपको कोई और भी समस्या आई होगी, ठीक है। एक सेकेंड आप वेट करिएगा।
ठीक है, तो ये आपकी कहानी हो जाएगी, बाकी कोई समस्या नहीं आएगी। नेक्स्ट क्वेश्चन जो था स्टैटिन, मैंने आपको बार बार बताया, कोलेस्ट्रॉल का लेक्चर भी सबसे पहले मैंने आपको पढ़ा के रखा था। मेनास्कस परप्यूसस जो होता है ऑलरेडी मैंने इसके बारे में खूब डिस्कस किया है, नेक्स्ट टाइम भी बच्चे याद रखेंगे। जेनेटिक कोडॉन को लेकर भी आपका मैंने डीबीटी के टाइम पे मैंने आपको क्वेश्चन सॉल्व कराए थे, याद होगा आपको। ठीक है, तो जेनेटिक कोडॉन में कुछ किया था कि शायद ट्रिपलेट कर दिया जाए या क्वाड्रेट कर दिया जाए तो कितने कोडॉन्स बनेंगे, तो वो भी करने वाला क्वेश्चन था। बाकी प्रोटीन्स के रिगार्डिंग एक क्वेश्चन था कि शायद एरोमेटिक अमाइनो एसिड्स जो आपके 280 पे शायद जो एब्जॉर्प्शन होता है वो किसकी वजह से होता है, तो दो ऑप्शंस में एक में आपका ट्रिप्टोफैन की वजह से होता है, बट एक ऑप्शन में आपका इंडोल दिया था और एक में आपका इमिडाजोल दिया था। तो बहुत सारे बच्चे इसमें कंफ्यूज हुए होंगे, तो जो बता दूं मैं आपको, इमिडाजोल जो होता है ये आपके हिस्टिडीन में रिंग पाई जाती है, ट्रिप्टोफैन में आपका इंडोल रिंग होता है, तो जिसका राइट आंसर बनेगा वो आपका इंडोल रिंग बनेगा। बाकी बालबियानी रिंग पूछा था तो ये आपके पॉलीटीन क्रोमोसोम से रिलेटेड होता है। बालबियानी रिंग जो होते हैं आगे से याद रखिएगा, ये आपके बेसिकली एमआरएनए और प्रोटीन की सिंथेसिस करते हैं। सेल साइकिल जब आप पढ़ेंगे तो वहां देखने को मिलेगा। बाकी बहुत ही आसान क्वेश्चन, आरएनए क्यों अनस्टेबल है, इसके बारे में भी हमने जब डीएनए का रेप्लिकेशन और बेसिक इंफॉर्मेशन मैंने पढ़ाया था तो मैंने बताया था कि जो आपका हाइड्रोक्सिल ग्रुप वगैरह की जो स्टोरी होती है वो इसका रीजन होता है, तो वो वाला जो आपका ऑप्शंस होगा वो इसका राइट आंसर बन जाएगा। बाकी हैप्टन का जो क्वेश्चन था ये आपका रिपीटेड क्वेश्चन था, मतलब सिंपल सा पहचानना था कि कौन सा आपका क्लोनिंग वेक्टर नहीं है, उसमें एक आपका हैप्टन है जो कि आपका ये इम्यूनोलॉजी में आप पढ़ते हैं, स्मॉल मॉलिक्यूल्स होते हैं, ठीक है, तो ये आपके हैप्टन्स हो गए। न्यूक्लिक एसिड और प्रोटीन का एब्जॉर्प्शन पूछा था तो न्यूक्लिक एसिड 260 पे करते हैं, प्रोटीन जो होते हैं ये आपके 280 एनएम पे करते हैं। इसके बाद चार ऑप्शंस देके पूछा था कि कौन से आपके हाउसकीपिंग जीन नहीं है, तो बेटा हाउसकीपिंग जीन मैंने आपको बताया था कि दो तरीके के जीन होते हैं, नहीं जानते हो तो आज जान लो। एक आपका हाउसकीपिंग होता है और एक आपका लग्जरी होता है, ठीक है। हाउसकीपिंग का मतलब जो हमेशा आपके सेल्स में एक्टिव होते हैं, उसमें आपका गैप डीएच आता है, ठीक है। कल को जब आप कभी किसी लैब में जाओगे ना, तो जब आप क्यूपीसीआर लगाएंगे या आप वेस्टर्न ब्लॉट करेंगे तो आपको एक अपना इंटरनल कंट्रोल रखना होगा, तो वहां पे हम गैप डीएच हो गया, बीटा एक्टिन हो गया, बीटा ग्लोबुलिन हो गया, इन सबको रखते हैं, ठीक है। तो ये तीनों ऑप्शंस में आपको दिया गया था और एक ऑप्शन में आपका पी फिफ्टी थ्री था जो कि आपका सेनेसेंस का मार्कर है, कह सकते हो एजिंग का मार्कर है या आपका ट्यूमर सप्रेसर जीन है, तो आप कैंसर से भी इसको रिलेट कर सकते थे, तो ये आपका हाउस कीपिंग जीन नहीं है। बाकी हम इसको एक और चीज कह सकते हैं लग्जरी जीन, ठीक है। तो ये जो जीन्स होते हैं ये आपके लग्जरी जीन में आते हैं, ऐसे जीन जो कभी स्पेसिफिक एक स्पेसिफिक कंडीशन में एक्टिव होते हैं उनको हम लग्जरियस जीन कहते हैं। बाकी सर सीवी रमन के पे क्वेश्चन आया था, शायद कोई क्वेश्चन बना के पूछा था कि वो किस फिनोमिना पे आधारित है या क्या उन्होंने डिस्कवर किया था, तो जो भी वो था सीवी रमन साहब के नाम पे हम साइंस डे सेलिब्रेट करते हैं, ऑलरेडी हमने चर्चा किया था, 28 फरवरी को मनाते हैं। तो ये जो है ये आपका लाइट स्कैटरिंग की वजह से है। तो जो क्वेश्चंस मुझे लगे कि जो आपके लिए मतलब मैं डैम श्योर था कि वहां पे मतलब सही से मुझे रिस्पॉन्स मिले थे, मैंने उन सबको डिस्कस कर लिया है। बाकी 2 दिन का वेट करेंगे, मंगलवार को आपकी आंसर की आ जाएगी, उसके बाद हम डिटेल में पूरा पोस्टमार्टम करेंगे हर एक क्वेश्चंस का, आपको डिटेल सॉल्यूशंस मिलेगा। बाकी अभी के लिए जो आपके लिए भी एक सबक हुआ कि किस तरीके से आपको पढ़ाई करनी चाहिए, कितने इंपॉर्टेंट इस चैनल के कंटेंट थे, ठीक है, जो आपको एक एक वीडियो जाके वॉच आउट करना चाहिए और उसको फिर से नोट्स बना के, अगर आप बिगिनर्स हैं तो आपके लिए ये बहुत ही गोल्डन अपॉर्चुनिटी है कि आप यहाँ से अच्छे से अपनी तैयारी जो है वो आपको स्टार्ट करनी चाहिए। तो ये सारे क्वेश्चंस थे, ना जाने कितने क्वेश्चंस जो हैं वो मान के चलिए अभी इतने में ही डिस्कस करने में ना जाने कितने क्वेश्चंस मेरे पढ़ाए हुए आए हैं। बाकी जब पूरा question paper डिस्कस करेंगे तो और क्वेश्चंस निकल के आएंगे। तो आशा है कि आपको समझ में आ गया होगा, ठीक है। बाकी कहीं पर कोई और कंफ्यूजन होती है तो कमेंट सेक्शन में बताइएगा। हमारे लक्ष्य जेआरएफ टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन करिएगा, जहां पे आप अपनी सारी बातें रख सकते हैं, हम उस पर डिटेल चर्चा करेंगे। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट इन्फॉर्मेशन के साथ। Thank you very.